पर मुरेना से है जहाँ एक्सिडेंट के बाद इस तड़क पर फिल्मी नजारा दिखाई दिया बाइक को टकर मार कर भाग रहे ट्रक पर छात्र लटक गए ट्रक दो किलो मीटर तक दोड़ता रहा चात्र ट्रक के आगे लटके रहे हालकी पुलस ने कड़ी मश्वक्त के बाद ट्रक को रोका दोनों चात्रों को सुरक्षित वहां से निकाला गया इस तंट का वीडियो अब वाइरल हो रहा है ट्रक च्वालक खालकी गिरफता हो चुका है लेकिन ये मुरेना से खबर आपको बता रहे हैं जहां एक सड़क इस ट्रक पर लटक गए ताकि जो चालक है वो ड्रक पर रोके और ये च्वायतर उसे पकड़ सके और समभाद दाता उमेश पाराशर हमारे साथ फोन लाइन पर जादा जानकारी के लिए जोड़ गए हैं उमेश पूरा मामला आपसे वस्तार से समझना चाहेंगे बिल्कुल जया मैं आपको बताना चाहूँगा मुरेना के एने स्री हाइवे पर आज एक फिल्मी सीन देखने को मिला जहां पूरा घड़नकरम हम इस तरह से समझते हैं कि एक ट्रक चालक ने बाइक सवार को टक्कर मार दी उसके बाद बाइक सवार जमीन पर गर जाते हैं के लिए वहां आते हैं तो ट्रक चालक है वो टेजी से उस ट्रक को भगाने की कोसिस करता है तब ही जो जो चालक से जो बाइक सवार थे वो दोनों ही यूब उस जाते हैं और यह फिल्मी स्टाइल का नजारा लगवग एक किलो मीटर तक जो आरोपी चालक था उसने ट्रक को तेजी से बगाया जब वहां पीछे से एक यूबक बाइक सवार था जिसने पूरी जो घड़ना किरा में उसका बीडियो भी बनाया और एक किलो मीटर के बाद प पुलिस ने मसक्तित के बाद बचाया है और यह पूरा जो घड़ना करा में चिटी कोत वाली ठाना चीज़र का यह पूरा मामला है जीज़ें ठीक है बहुत शुक्रे आपका उमेश जानकारी साधा करने के लिए हालकी ट्रक ने बाइक को टकर मारी थी और इसी के बाद यह साधर ट्रक पर लटक गए लेकिन सबसे बड़ी और महत्मूर बात यह है कि इस तरह अपनी जान को जोखी में डाल कर ट्रक ड्राइवर को पकड़ना कहीं से भी कोई उच्चत बात नहीं है और बंसनीज भी अपील करता है कि इस तरह के स्टंट जो फिल्मी नजारे जिसे क रहे जा रहे हैं इन्हें कोई भी आगे से ना करें पुलस का काम है आरूपियों को पकड़ना और इस तरह की जो स्टंट है उन्हें फिर से ना दोहराया जाए